एक बार गणेश जी ने पृथ्वी पर मनुष्यों की परीक्षा लेने का निर्णय किया और वो माँ पार्वती और शिव के पास गए और बोले, माताश्री, पिताश्री, गणेश चतुर्थी पर मेरे भक्त मुझे बड़े प्यार से बुलाते हैं। मैं इस बार पृथ्वी पर जाकर अपने भक्तों की परीक्षा लेना चाहता हूँ। परीक्षा? पर तुम किस प्रकार परीक्षा लोगे पुत्र? देवी पार्वती, हमारा पुत्र बहुत ही बुद्धिमान है। वो कोई योजना सोच कर ही पृथ्वी लोक पर जाना चाह रहा है। इतने में ही गणेश जी ने एक बूढ़े व्यक्ति का रूप धारण कर लिया। गणेश जी एक हाथ में डंडा लिए और एक हाथ में एक थैला लिए गली गली घूमने लगे। सभी अपने घरों में गणेश जी की मूर्तियां बैठाए हुए थे और बाजारों में भी जगह जगह गणेश प्रतिमा बिक रही थी। गणेश जी एक घर के द्वार पर गए। वहां एक औरत खड़ी थी। बेटी, क्या तुम मेरा एक काम करोगी? इस थैली में मोदक बनाने का सामान है, क्या तुम मेरे लिए मोदक बना दोगी? मुझे गणेश भगवान को मोदक चढ़ाना है। अरे बाबा, मुझे माफ़ करो, मुझे घर में बहुत सारे काम है और शाम के पूजा के लिए खुद भी मोदक बनाने हैं। जाओ तुम किसी और से मोदक बनवा लो और सामान के नाम पर यही चीनी और पांच दाने किशमिश लाए हैं, इससे कौन मोदक बना पाएगा? बाबा आगे जाओ, इतने सामान से तो एक भी मोदक ना बन पाएगा। क्या हुआ बहन, और ये ये बूढ़ा व्यक्ति कौन है? देखो ना बहन, ये बाबा इतनी सी सामग्री लेकर आए हैं और मोदक बनाने की जिद कर रहे हैं। इतने सामान से तो एक मोदक भी ना बन पाएगा। जाने दो, आगे चले गए किसी और को ढूंढने। गणेश जी इसी तरह बूढ़े व्यक्ति का रूप में जगह जगह भटक रहे थे कि कोई उनके लिए मोदक बना दे, लेकिन कोई मोदक बनाने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा था। क्या करूं, कोई मेरे लिए मोदक बनाने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है। कहाँ जाऊं, किसे बोलूं? चलो आगे देखता हूँ, कोई तो निस्वार्थ भाव से मेरा मोदक बनाने के लिए मान जाए। कोई तो मेरा सच्चा भक्त होगा। चलते समय भगवान गणेश को एक घर से बच्चे की रोने की आवाज आई। माँ, मुझे भूख लगी है, मुझे कुछ खाने को दो ना। कहाँ से लाऊं खाने को? तेरे पापा भी काम की तलाश में रोज भटकते रहते हैं, घर में खाने को कुछ भी नहीं है। घर में कोई है क्या? मुझे मोदक बनवाने हैं, कोई मेरे लिए मोदक बना देगा क्या? मैं सामान लेकर आया हूँ।
ओह बूढ़े बाबा, आप कहाँ से आए हैं और क्या काम है आपको? बेटी, ये कुछ सामान है, क्या तुम मेरे लिए मोदक बना दोगी? माँ माँ, मुझे भी मोदक खाने हैं, मेरे लिए भी मोदक बना देना। बेटे, बाबा के पास एक ही मोदक के सामान है, मैं तुम्हें कल मोदक बना दूंगी। बाबा दीजिए सामान, मैं मोदक बना देती हूँ। बेटी, बर्तन तो ले आओ। बाबा ये लीजिए कटोरी। बेटी, इतने छोटे कटोरा, अपने घर का सबसे बड़ा बर्तन लाओ। बाबा इतने बड़े बर्तन क्या करने का है, आपके पास तो बहुत थोड़ा सा सामग्री है, इतनी सी सामान के लिए बड़ा बर्तन। बेटी, तुमने मोदक बनाने के लिए हाँ कर दिया है तो बर्तन भी बड़ा ले आओ, मैं उसी में सामान रखूँगा। ठीक है बाबा, मैं अभी बड़े बर्तन लेकर आती हूँ। हाँ हाँ बेटी, ये वाला बर्तन ठीक है, काफ़ी बड़ा भी है। गणेश जी ने अपनी थैली से उस बर्तन में सामान डाला तो जरा सी सामग्री ढेर में बदल गई। पूरा बर्तन दूध, मावा, नारियल, खोया से भर गया। बेटी, मैं कुछ देर में आता हूँ, तुम बप्पा की मूर्ति को घर में बैठाओ और गणेश चतुर्थी की पूजा करो और सारे गांव वालों को पूजा में बुलाओ और प्रसाद में ये मोदक बांटो। तुम्हें तो पता है कि गणेश जी को मोदक कितने पसंद है। हाँ बाबा, जैसी गणेश भगवान की इच्छा। औरत ने बड़े प्यार से सामग्री से मोदक बनाए और गांव वालों को पूजा में आने का निमंत्रण भी दिया। अरे बहन, आज मेरे घर में गणेश चतुर्थी की पूजा है, मेरे घर पे आप सभी लोग आना, ठीक है? मैं प्रसाद भी दूंगी सभी को। अरे इसके घर में तो खाने के लाले पड़े हैं और ये गणेश चतुर्थी की पूजा करेगी और मोदक भी बांटेगी। चलो ना, चलकर देखते हैं हम लोग, अभी पता चल जाएगा ये पूजा का मोदक कहाँ से लाएगी, और वो तो बहुत महंगे होते हैं। सारे गांव में प्रसाद बांटना कोई आसान बात नहीं है। इतनी देर में किरण का पति केशव भी आ जाता है और गणेश चतुर्थी की तैयारी घर में देखकर हैरान हो जाता है। वो किरण से पूछता है, किरण ये सब क्या है? इतने सारे मोदक कहाँ से आए और ये पूजा की व्यवस्था कहाँ से हुआ ये सब? ए जी, जब आप काम की तलाश में गए हुए थे तभी एक बाबा आए थे, उन्होंने ही ये सब किया है।
किरण केशव को सारी बात बता देती है। इतनी देर में वो बूढ़े बाबा भी आ जाते हैं। बाबा आप आ गए, ये देखिए मोदक तैयार है, आप गणेश भगवान को भोग लगा दीजिए। ये मोदक तुमने बड़े ही प्यार से निस्वार्थ भाव से बनाए हैं, इसलिए गणेश भगवान को तुम ही इस मोदक का भोग लगाओ। मोदक को पूजा के बाद पूरे गांव में बांट देना और उसके बाद जो भी मोदक बचे उसे रात में अपने घर के चारों कोनों में रख देना। तुमने मेरे कहने पर इतने प्रेम से मोदक बनाए हैं तो तुम्हें इनका फल जरूर प्राप्त होगा। किरण ने ऐसा ही किया। गणेश भगवान को मोदक का भोग लगाकर सारे गांव में मोदक को बंटवा दिया। उसके बाद बचे हुए मोदक को अपने घर के चारों कोने में रख दिया। जब किरण और उसका पति सुबह उठे तो देखा कि चारों कोनों में सोने, चांदी, हीरे, मोती से भरे हुए हांडी रखे हुए हैं। वे समझ गए कि ये सब गणेश भगवान की कृपा है और वो बूढ़ा व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि गणेश भगवान स्वयं आए थे। उन दोनों ने जाकर गणेश भगवान की मूर्ति के सामने प्रार्थना की और भगवान को धन्यवाद दिया और गणेश भगवान की कृपा से किरण अपने पति और बेटे के साथ खुशी खुशी रहने लगी।